समुद्र में रहने वाले स्टारफिश पर जो कोई जीव हमला करता है तो ये खुद के शिरीर के टुपड़े कर लेती है जिससे ये सामने वाले जीव को चक्मा देकर भाग सके और ये स्टारफिश अपने उस खोए हुए हिस्से को वापस से ग्रो कर लेती है क्योंकि इसमें खुद के शिरीर को दुबारा विक्सित करने की एक्षमता पाई जाती है और हर हिस्से को पहले जैसा कर लेती है अगर इसे दो भागो में भी काट दिया जाए तो ये दो अलग-अलग स्टारफिश बन जाती है एसे ही वीडियो के लिए वीडियो लाइक करें और चैनल सब इसकाइब दो